दोस्तों, यह टॉपिक क्लास एट्थ, नाइन्थ, टेंथ व अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्पज से काफ़ी प्रोमिनेंट है। इस वीडियो में हम थ्री डी शेप यानी कि 3D Geometrical shapes का Lateral surface area, total surface area के फॉर्मूले जानेंगे। और दोस्तों, डेली लाइफ में ऐसी थ्री डी shapes की कई ऑब्जेक्ट्स होती हैं, लेकिन यहाँ हम इम्पोर्टेंट shapes की बात करेंगे क्योंकि एग्जाम के पर्पज से ये ही काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो क्यूबॉइड हो गई, ठीक है, से क्यूब, cylinder और cone, sphere, hemisphere. तो इनका फॉर्मूला, इनके जो फॉर्मूले हैं Lateral surface और total surface area का और volume of various types of three shapes यहाँ हम जानेंगे। क्यूबॉइड के Lateral surface area या curved surface area का फॉर्मूला हम यहाँ जानेंगे। देखिए, ये क्यूबॉइड की शेप है। अब यहाँ इसकी शेप में क्या-क्या है देखिए, ये इसकी लेंथ हो जाएगी और ये इसकी ब्रेथ और ये इसकी हाइट। अब यहाँ फॉर्मूला क्या होगा Lateral surface area या curved surface area का, तो area of four walls of a room, यानी कि या तो एक रूम की चार दीवारों का क्षेत्रफल निकाल लीजिए या फिर आ, आप यानी कि क्यूबॉइड के चार जो फेस होते हैं उनका एरिया क्या होगा, two into L plus B into H. अब यहाँ देखिए, अगर हम सीलिंग का देखें पेरीमीटर या रेक्टेंगुलर जो फ्लोर होती है रूम की, उसका पेरीमीटर देखें तो टू एल प्लस बी होता है और उसमें यदि हाइट की मल्टीप्लाई कर दें तो वो Lateral surface area या curved surface area of a cuboid आ जाएगा। अब total surface area of a cuboid देखते हैं तो इसका total surface area क्या होगा, टू ब्रैकेट में L into B plus B into H plus H into L, ये इसका total surface area T S A cuboid का हो जाएगा। अब volume of a cuboid क्या होता है, L into B into H cubic metre, ठीक है, क्यूबिक मीटर यानी कि मीटर में हो सकते हैं, सेंटीमीटर में, यहाँ L into B into H cubic unit होगा, ठीक है, यूनिट कोई भी हो सकती है, मीटर, सेंटीमीटर, डेकामीटर, ठीक है। अब यहाँ यहाँ देखिए total surface area of a cube, या सबसे पहले हम यहाँ निकालेंगे इसका कर्व सर, कर्व या lateral surface area of a cube. अब यहाँ देखिए curved surface area क्या होगा इसका, क्यूब का फोर इंटू साइड स्क्वायर होगा।
ये चार सभी साइड इसकी इक्वल होती हैं, यानी कि ये भी ए साइड है, ये भी ए साइड है और ये भी ए। लेंथ ब्रेथ हाइट सभी इक्वल होंगी, तो इसका फोर इंटू साइड स्क्वायर हो जाएगा curve surface area. Total surface area क्या होगा इसका, six into side square. Volume of cube, volume of cube जब तीनों साइड इक्वल होती हैं तो side into side into side, यानी कि ए क्यूब, इसका फॉर्मूला हो जाएगा साइड क्यूब यानी कि ए क्यूब। लेटरल्स, अगर इसका हम नेक्स्ट पे चलते हैं cylinder. Cylinder का लेटरल या curve surface area क्या होता है, इसका Lateral surface area होगा two pi R into H. Two pi R क्या होता है, देखिए यहाँ जो एक कर्व शेप में है, यानी कि यहाँ फ्लैट शेप है, अगर फ्लैट शेप का ये फ्लैट शेप कर्व उसमें सर्कल शेप में है तो सर्कल का एरिया, सॉरी ये सर्कल का सरकमफ्रेंस क्या होता है, टू पाई आर. और यदि इसमें हाइट की मल्टीप्लाई कर दें तो क्या आ जाएगा, ये इसका curve surface area या lateral surface area of cylinder आ जाएगा। ठीक है, यानी कि ये हाइट हो गई इसकी cylinder की, और ये सर्कुलर पार्ट हो गया और ऊपर वाला भी, और कर्व सर, कर्व जो फेस होता है वो ये होता है। तो यहाँ टू पाई आर एच हो जाएगा इसका फॉर्मूला। अब total surface area of a cylinder की बात करें तो यहाँ दोनों यानी कि फ्लैट फेसेस दोनों को ऐड कर देंगे और curve surface area, तो C S A plus two into pi R square, यानी कि सर्कल का एरिया जो ये फ्लैट फेस है टॉप और बॉटम का, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो यानी कि pi R square pi R square दोनों को ऐड किया तो टू पाई आर स्क्वायर, यानी कि यहाँ सी एस से और लगा दीजिए two pi R H plus two pi R square. अब इन दोनों में कॉमन जो आएगा वो टू पाई और ब्रैकेट में क्या आ जाएगा आर प्लस एच, इतने स्क्वायर क्यू स्क्वायर यूनिट होगी। ठीक है, अब volume of a cone की बात, सॉरी volume of cylinder की बात करें तो volume of cylinder होगा पाई आर स्क्वायर, यानी कि जो सर्कल का एरिया होता है, और इंटू एच और कर देंगे उसमें, तो ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, इसका वॉल्यूम हो जाएगा इतने क्यूबिक यूनिट।
अब देखिए अगर कोन का हमें कर्व या Lateral surface Area निकालना है तो कैसे निकालेंगे उसका, इसमें जो हेमी, सॉरी सेमी सर्कल का, सेमी सर्कल कह दीजिए, semi circle, circumference of semi circle, तो यहाँ पाई आर होगा और इंटू एल कर देंगे। एल क्या है, इसके स्लेंट हाइट है, और ये जो है इसका क्या है, डायमीटर, ठीक है, और इतने से इतने तक ये रेडियस हो जाएगी, ठीक है। डायमीटर जो है रेडियस का टू टाइम्स होता है। अब पाई आर इंटू एल जो है स्क्वायर यूनिट, इतना इसका ये curved surface Area हो जाएगा, इसका फॉर्मूला ये। अब इसके वॉल्यूम की बात करते हैं, या total, sorry total surface area of cone, तो यहाँ पाई आर एल, तो ये तो curved surface area C S से हो गया, और प्लस इसका जो फ्लैट फेस है इसका एरिया और ऐड कर देंगे, यानी कि पाई आर स्क्वायर। अब यहाँ पाई आर कॉमन ले लेंगे और ब्रैकेट में आ जाएगा L plus R, L plus R, तो इतने स्क्वायर यूनिट। अब इसके वॉल्यूम की बात करते हैं तो जो, अ, cylinder का वॉल्यूम था उसका वन थर्ड कर देंगे, उसका वन थर्ड की मल्टीप्लाई कर देते हैं उसमें, तो ये आ जाएगा one upon three pi R square H, इसका वॉल्यूम हो जाएगा कोन का। अब निकालते हैं हम sphere का। Sphere का कर्व या Lateral surface Area देखें या टोटल surface Area, ये तीनों ही इसके इक्वल होंगे। इसमें क्या है कि जो सर्कल का एरिया होता है उसमें फोर की मल्टीप्लाई कर दें यदि हम, तो वो इसका टोटल surface Area या curved surface Area आ जाएगा। Volume of sphere में क्या करेंगे, four upon three pi R cube कर देंगे, इतने क्यूबिक यूनिट हो जाएगा इसका वॉल्यूम इस, अ, sphere का। अब आते हैं hemisphere. Hemisphere का जो कर्व लेटर या lateral surface area of hemisphere निकालें तो क्या करेंगे, hemisphere में इसका two into pi R square, यानी कि सर्कल का जो एरिया होता है उसमें यदि टू की मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा curve surface area of a hemisphere. ये hemisphere की शेप है और मैं इसको दिखा देता हूं आपको, ये मूव भी हो जाता है। अ, यहाँ देखिए, लेकिन यहाँ जो है अभी मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इसलिए यहाँ हो नहीं पाएगा। Total surface area of a hemisphere, तो total surface of, total surface area of hemisphere क्या हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर में पाई आर स्क्वायर और ऐड कर देंगे, यानी कि इसके फ्लैट जो फेस होगा इसका, तो ये हो जाएगा three pi r square total. Volume of hemisphere यानी कि बाउल का निकाले वॉल्यूम, तो ये क्या हो जाएगा two upon three pi r cube. ठीक है दोस्तों, और यहाँ एक लिस्ट दी हुई है इससे रिलेटेड, ठीक है, शेप, Lateral surface Area यानी कि एल एस ए और total surface area T S A. यहाँ आप देख लेना, ये क्यूबॉइड का Lateral surface Area, ये टोटल surface Area है, ये क्यूब का Lateral surface Area, ये टोटल surface Area निकाल के भी बता दिया है। और राइट प्रिज्म का बेस पेरीमीटर इंटू हाइट होता है Lateral surface Area, और उसमें यदि एल एस ए में two into area of one end कर दें तो वो total surface area of right prism. Right circular cylinder अभी निकाला था, L S A lateral surface area two pi r h होता है और two pi r plus h होता है T S A right circular cylinder का। राइट पिरामिड का one upon two perimeter of base into slant height होता है, L S A plus area of base, ये टोटल surface Area हो जाएगा राइट पिरामिड का। राइट सर्कुलर कोन का भी देख लीजिए, चेक कर लीजिए यहाँ, और यहाँ सॉलिड स्फीयर का ये है। ठीक है दोस्तों, और ऐसे ही नीचे hemisphere का भी दिया हुआ है आपको, तो इसको ध्यानपूर्वक देखना और ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना।